इसके नीचे इसका तर्जुमा लिखा गया था काम्याम हो गये मौमिनी और उस वक्त मुझे पुरानी जिंदगी में में लिए काम्याबी कुछ और थी काम्याबी वो थी जो मैं देखती थी मेरा काम करना, पैसा, दौलत, शोहरत एक अलग किसम की फैन फॉलॉइंग होना और अलग अलग चीजों को एक खिरदार निभाना और उस तरीके की फैन फॉलॉइंग होना और पिछले साथ साल से मैंने कुरान पाक पढ़ना सीरिसली शुरू किया तरजुमे के साथ मैं नमास की पाबंद होने लग गई और बहुत सारी चीजों की आहिस्ते आहिस्ता चीजे बढ़ने लग गई और उस वक्त मुझे ये खयाल आया जब मैं तरजुमे के साथ पढ़ती थी अशले लगता था कि अंदर से बेचे नहीं होती थी कि क्या मैं इस पे खरी उतर रही हूं या नहीं और युनो तब मैंने बैट के सोचा कि असल कामियादी क्या है? और जैसे जैसे मैं पढ़ते गई वहां समझ मैं आए कि कामियाब इनसान वो है जो अल्ला की नजर में कामियाब है नहीं दुनिया की नजर में कामियाब है या हम जो कामियाबी समझते वो कामियाबी है और इसका मतलब क्या है जब कुरान कहता है कि कामियाब वो है जिसे अल्ला समझते है कि कामियाब है और जिसे अल्ला की कामियाबी मिले तो मैं सोचती थी ऐसी कौन से चीज़ जो अल्ला की नजर में कामियाबी हो क्या ये चीज़ कामियाबी नहीं है और तब पता चला कि यह जिसे यह पूरी काइनात है यह पूरी दुनिया है अल्ला ने इंसानों के लिए बनाया है और हम इंसान को अल्ला ने अपने लिए बनाया है अपनी अबादत के लिए बनाया है और जिसे हम इंसान दुनिया में जो भी चीज़े इसकी कीमत है और वो कीमत कौन ते करता है? हम इंसान. जेसे गाड़ी है. गाड़ी हमारी जरुरियाती चीज है. और इसकी कीमत कौन ते करता है? हम. और जिस वक्त इससे कोई और replacement हमें मिल जाएगा. हमारे लिए इसका value zero हो जाएगा. और यह चीज बहुत आसान है समझना, जब लोग दुनियावी चीजों में इतने पागल हो जाते हैं, जिसमें से एक मैं भी थी, वो भूल जाते हैं, एक गाड़ी मेरी लिए बनी गई है, पर मैं गाड़ी के लिए नहीं बनी हूँ, मेरा वजूद, एक इंसान का वजूद इस दुनिया में कुछ और है, वो गाड़ी तक नहीं है, या दुनियावी चीजों तक नहीं है, और मैं अच्छली अल्ला की कामियाभी पाना चाहती थी, आप देखिया, अल्ला ने क्या कुछ नहीं बनाया, यूनों, पहाड, पानी, हवा, फ्रूट्स, वेजिटेबल, क्या नहीं बनाया, हम इन और उसका तरीकी कार, जो है, जैसे हम कोई चीज बनाते है, उसके लिए कुछ इंग्रीडियन्स की जरूरत परती है, वो इंग्रीडियन्स किसे ने बनाया है, वो अल्ला पाक ने बनाया है, और ये बहुत जरूरी है, ये जानना के, के ये सारी चीज जब एक फाइनल प्र बहुत फरक लाया जब मैंने कुरान की वो आयत के नीचे और दस आयते तरजुमे के साथ पड़ी तब मुझे ऐसा लगा कि मैं बैट गई और मैंने सोचा कि सना तुम तो अपने आपको बड़ी पॉपिलर समझती हो जहां जहां जाते हो लोग आपसे पिच्चर लेते हैं आप जो काम आप कर रही हो परदे पे दिखती हो और लोग आपको पहचानते हैं आपके नाम से तो क्या मैं वाकरी इतनी popular हूँ, क्या मेरी कोई कीमत है और हम सब जानते कुछ चीजे जो होती है, आज मैं हूँ, मेरा वक्त है थोड़ा आप जवान है, तो आपकी कीमत है जैसे जैसे आपका age आजाती है, आपकी उस field में, at least उस field में मैं थी और देखा जाये तो बहुत सारी जगाओं पे, जब हम काम करते हैं, बहुत सारी जगाओं पे लोग कहते हैं कि अरे, इनकी age हो गई, अभी ये काम नहीं कर पाएंगे तो हमारा जो एक वक्त होता है, एक period होता है और मुझे ये realize हुआ कि मैं ये वक्त waste कर रही हूँ और मैंने सुचा कि क्या मैं really कामियाब हूँ और तब मुझे जवाब मिला कि ये मेरी कामियाबी नहीं है जब इनसान की जो कीमत है ना, चीजों की कीमत तो इनसान लगाता है पर जो इनसान की कीमत है वो अल्ला लगाता है और इनसान की अगर कीमत अल्ला के नजर में इधर है तो वही असल किम्ती चीज है और इसलिए मैं अपने लाइफ को बदलते गई कुछ चीजे करते गई कि दुनिया तो वक्त निकल जाना है लेकिन असल चीज है हमारी आखिरत असल चीज है अल्ला से मिलना और मैं उनकी नजर में कामियाब होना चाहती हूं मैं उनकी नजर में वैल्यूबल होना चाहती हूं कि ये मेरी बंदी है और ये वाकि वैल्यूबल बंदी है इसने अपनी जिन्दगी को सही रुख पे लेके गई और अपनी जिन्दगी का वैलियू समझा जो मैंने इसे दिया तो बस इन सारी चीजों को आपको बताने का खुलासा ये है कि हम कोशिश करें के हम ऐन vosकी नजर में गामियाब बने अलाह की नजर में कीमती बने और इस दुनिया में अच्छे इंसान बने हम लोगों के कम में आए यह से मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था उकरिज़त लिन्नास पे कि हम हमारे दोस्तों के, हमारे पडोसियों के, हमारे मुलक में, पूरी दुनिया में, हर किसी के काम में आए, नहीं उनकी बैटके गीबत करें, या उनका दिल दुखाए, या उनके लिए ऐसी चीज़े बोलें, और निकल जाए, उससे देखो कोई फरक तो पड़ता है ने, क् कि अगरे, आपको सबर का भी इनाह में, जो कुरान पाक में और हदीशों में कहा गया है, तो बेशक मैं मानती हूँ कि इन चीज़ों का रिवॉर्ड तो हम सब को मिलेगा जो भी सबर रख रहे हैं, जो लोगों की ताना कसनी सुनते हैं, कोई मसला नहीं है बर हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम हम लोगों के चेहरे पे मुस्कान लाए उन्हें दुआएं दे और उनको पुश करे एक अच्छे लाइफ में आगे बढ़ने के लिए ना है उनकी टांग खीची करे कि भाया यह नो कैसे किसी को वो किया जाए क्योंकि चाहे इनसान जो भी कर ले लेकिन एक कभी इजटों में जिल्लत छुपी होती है और कभी कभी लोगों के जिल्लतों में इजट छुपी होती है वो हमें नहीं पता, तो बस हम दुआ करें और लोगों के काम आए और एक अच्छे इनसान बने और ल Zahl के नजर में कीमती बने खुदा हाफज